क्या हो जब आपकी किस्मत रातों रात चमक जाए? क्या हो जब आपको लाखों में कोई एक चीज ऐसी मिल जाए जो बहुत ही ज्यादा कीमती हो? या तो आप ये सोचेंगे कि आपकी किस्मत थी जो चमकनी थी और चमक गई, या फिर आप ये सोचेंगे कि सबसे पहले मैं पुलिस के पास जाऊं और उनको ये बताऊं कि ये चीज मुझे मिली है, ये क्या है, तमाम ऐसी चीजें आपके ख्याल में आएंगी। लेकिन बिहार से एक ऐसी खबर सामने आई जिसने पुलिस तक के होश उड़ा दिए हैं। बिहार से तीन ऐसे तस्करों को गिरफ्तार किया गया है जिनके पास से बहुत ही ज्यादा कीमती रेडियो एक्टिव एलिमेंट मिला है जिसका नाम californium है, जिसकी जो संख्या है वो 98 बताई जाती है न्यूक्लियर संख्या, और साथ ही जो इसका प्रतीक है साइंटिफिक लैंग्वेज में अगर हम कहें तो ये सीएफ के नाम से जाना जाता है। गोपालगंज से, बिहार के गोपालगंज से और यूपी के सीमा से सटे बलथरी चेकपोस्ट के पास जो है पुलिस ने जब घेराबंदी की, पुलिस ने चेकिंग की, तो इन तस्करों के पास से californium नाम का रेडियो एक्टिव एलिमेंट पकड़ा गया है। लगभग 50 ग्राम बताया जा रहा है जिस एलिमेंट को पकड़ा गया है और प्रति ग्राम इसकी कीमत 17 करोड़ रुपए है। 50 ग्राम क्योंकि पकड़ा गया है, ऐसे में अंतर्राष्ट्रीय कीमत अगर बात करें इस californium की तो 850 करोड़ रुपए, यानी ये तीन लोग 850 करोड़ रुपए की चीज को लेकर बिहार जा रहे थे। यूपी के कुशीनगर से ये निकले थे और सीधे ये बिहार जा रहे थे, लेकिन इनके पास ये californium आया कहां से, ये सवाल बरकरार है। इस सवाल का जवाब तलाशने के लिए लगातार पुलिस की तरफ से तमाम जो ऑपरेशंस हैं वो चलाए जा रहे हैं। स्पेशल टीम एक गठित की गई है इस मामले में जो कि जांच पड़ताल कर रही है, और साथ ही तमाम जो लैब्स हैं वहां पर भी इस californium को दिया गया है चेक करने के लिए कि वाकई में इतनी महंगी चीज, इतनी कीमती चीज जो बहुत मुश्किल से बनाई जाती है, जिसके अनगिनत फायदे हैं, साथ ही नुकसान भी है, ये इन तस्करों के पास कहां से आई और कहां से इसको लाया गया है, कहां किस जगह का ये प्रोडक्ट है, इन तमाम चीजों को लेकर जांच चल रही है। 8 अगस्त का दिन बताया जा रहा है जब पुलिस ने californium बरामद किया इन तीन तस्करों के पास से और अभी भी पूछताछ चल रही है। तीन तस्कर गिरफ्तार हुए हैं, कुशीनगर से गोपालगंज जा रहे थे, बेलथरी चेकपोस्ट के पास में पुलिस ने इन्हें पकड़ा है और साथ ही मद्रास आईआईटी को टेस्ट के लिए जब दिया गया तो पता चला कि ये वो californium है जो बहुत ही ज्यादा मेहनत से बनाई जाती है। कनेक्शन पुडुचेरी के न्यूक्लियर पावर कंपनी से बताया जा रहा है कि पुडुचेरी के न्यूक्लियर जो पावर कंपनी है वहां से इसके तार जुड़े हो सकते हैं। लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आखिर जो ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट है ये है क्या और क्यों ये इतना ज्यादा कीमती है। तो बता दें कि 1950 में अमेरिका के एक लैब में इसे सिंथेसाइज किया गया था और 900 डिग्री सेल्सियस में इसे पिघलाया जाता है। देखने में ये चांदी जैसा होता है, थोड़ा सिल्वर रंग का होता है, लेकिन इसे इस साइज में बनाया जाता है जिससे कि एक ह्यूमन बीइंग जो है वो अपनी आंखों से देख सके। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि ऐसे कई एलिमेंट्स होते हैं जिन्हें आप माइक्रोस्कोप का यूज करके देखते हैं, लेकिन ये जो धातु है इसे आप आसानी से देख सकते हैं, कैरी कर सकते हैं। यहाँ तक कि ये एक ऐसा एलिमेंट है कि आप इसे आसानी से काट सकते हैं, चाहे चाकू हो या ब्लेड हो, किसी भी चीज से आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। ये इतना इजी टू कैरी एलिमेंट है। और इसका जो प्रतीक है वो हमने आपको बताया ही कि इसका प्रतीक CF है और इसकी जो परमाणु संख्या है वो 98 है। लैब में इसे बनाया जाता है, ये कहीं नहीं मिलता, ना बाजारों में मिलता है, ना ही ये प्रकृति से मिलता है, बल्कि इसे बनाया जाता है। साथ ही न्यूट्रॉन और प्लूटोनियम का जो मिक्सचर होता है उससे californium बनकर तैयार होता है। इसका इस्तेमाल भी बहुत अहम जगहों पर किया जाता है। न्यूक्लियर बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हीट की मात्रा होती है, तो ऐसे में न्यूक्लियर को स्टार्ट करने के पहले जो आग आप देखते हैं उस समय इस आग को और भी ज़्यादा बड़ा बनाने के लिए इस एलिमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। आग की तरह ये काम करता है। कैंसर के लिए ये बहुत ज़रूरी एलिमेंट होता है। कैंसर पेशेंट्स के लिए जो दवाइयाँ बनती हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसे इक्विपमेंट्स बनते हैं, उनके लिए इसका यूज़ किया जाता है। ऑयल ड्रिलिंग में भी इसका यूज़ होता है। स्मॉल और नरम सा छोटा सा ये धातु होता है और हमने आपको बताया कि कितना इजी होता है इसे कैरी करना। इसके कुछ फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी हैं। फायदे भी हमने आपको बताएं कि एक दवा के तौर पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो क्या ये जो तस्कर हैं उन्हें किसी ने ये दिया था बिहार तक पहुंचाने के लिए? किन लोगों का और हाथ है इसमें, ये अभी जांच का विषय है। जो रेड ब्लड सेल्स आपकी बॉडी में होते हैं, अगर आप बहुत देर तक californium के कांटेक्ट में हैं तो आपके शरीर में मौजूद रेड ब्लड सेल्स बहुत ज़्यादा हानिकारक होने लगते हैं, बहुत ज़्यादा इफेक्ट होते हैं। कहा यह भी जाता है कि अगर ये किसी भी ज़रिए आपके खाने में, पानी में आ गए, आपके शरीर में ये चले गए, तो आपके बॉडी में रेड ब्लड सेल्स को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचने लगता है। ल्यूकीमिया और ब्लड कैंसर जैसी बीमारी भी हो सकती है। एक तरफ जहां कैंसर से बचाने के लिए californium बहुत ज़्यादा यूजेबल होता है, तो दूसरी तरफ अगर ये एक्सेस मात्रा में आपकी बॉडी में पाया गया तो आपको ब्लड कैंसर भी हो सकता है। तो सोचिए कि कितना ज़्यादा हानिकारक भी है ये, तो फायदेमंद भी है ये। सोना और चांदी की खदानों की पहचान तक के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जो मेटल डिटेक्टर्स होते हैं उनको बनाने में भी इसकी बहुत ज़्यादा मदद ली जाती है। इसके अलावा क्योंकि ये एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है तो ये ह्यूमन बींग्स के लिए जाहिर सी बात है किसी भी तरीके का radioactive element human beings के लिए अच्छा नहीं होता है।
ऐसे में ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं होता है। कहा यह जाता है कि अगर बहुत ज़्यादा इसकी मात्रा पाई जाती है तो जैसा कि आपको बताया कि रेड ब्लड सेल्स तो कम होते ही हैं, लेकिन आपकी बॉडी एक समय में सन्न हो जाएगी और आपको ऐसा लगेगा कि आप किसी साइलेंट जोन में चले गए हैं, कोई मूवमेंट बॉडी की नहीं होगी, तो इस तरह के डिसएडवांटेज भी इसके पाए जाते हैं। तो ये तो बात हो गई कि आखिर क्या है californium और जो बिहार में मिला है। अब ये बड़ा सवाल है कि बिहार में जो ये तीन तस्कर हैं वो इतनी महंगी चीज़ को आखिर लेकर कहाँ जा रहे थे। जब पुलिस ने उनसे पूछताछ की और बहुत कुछ जानना चाहा तो वो भी कुछ भी कहते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। हालांकि जब इसे आईआईटी भेजा गया मद्रास के, तो वहां पर यह पता चला कि ये है क्या चीज़ और ये कितनी ज़्यादा कीमती है। और इसके साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि जो ये तस्कर हैं, क्या वाकई में इनका जो कनेक्शन है वो यूपी से जुड़ा है। अब कंफ्यूजन इसलिए है कि यूपी और बिहार की सीमा पर मिला है, तो बिहार में लेकर तो ये जाना चाहते ही थे, लेकिन कहाँ तक ये पहुंचाना चाहते थे, ये भी एक बड़ा सवाल उठता है। आपको क्या लगता है californium को लेकर, आप क्या समझते हैं इस पूरी खबर को सुनकर, ज़रूर हमें बताइए। और भी ऐसे वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।